Today we talking about kosth or aashy according Ayurveda, है ना। तो देखो कोष्ठ होते हैं ना, कोष्ठ उसको बोलते हैं अपन केविटी, जैसे pelvic cavity, thoracic cavity, abdomen cavity. और आश्रय, आश्रय का मतलब होता है जिसमें दोष, धातु और मल रहते हैं ना, उसको बोलते हैं आश्रय, है ना। तो देखना ये कोष्ठ है, मतलब थोरेसिक कैविटी, थोरेसिक कैविटी मान लो या एब्डोमन कैविटी मान लो, this is कोष्ठ मतलब खाली स्थान, है ना। खाली स्थान होती है ना उसको कोष्ठ बोलती है, है ना। अब कोष्ठ के अंदर जैसे ये थोरेसिक कैविटी कोष्ठ है, उसके अंदर ये लंग्स है, उसको बोलेंगे कोष्ठांग, कोष्ठ प्लस अंग, कोष्ठ के अंदर जो अंग होता है ना उसको कोष्ठांग, है ना। जैसे ये कोष्ठ है बाहर वाला और इसके अंदर लंग्स है तो उसको बोलेंगे कोष्ठांग, है ना। और आशय, आशय बोलेंगे दोष धातु मल जिसमें रहती है ना उसको बोलते हैं आशय। जैसे वाताशय, वाताशय, वात प्लस आशय मतलब वात दोष जिसमें रहता है ना उसको बोलते हैं वाताशय, है ना। तो वात दोष कहाँ पे रहता है आपको बताया, नाभि और हृदय है, इसके बीच में पित्त और इसके ऊपर कफ और इसके नीचे वात। तो नाभि और हृदय के नीचे वात रहता है ना, तो उसको बोलेंगे आश्रय। ओके, तो आश्रय है ना, आश्रय ये कोष्ठ भी हो सकता है और कोष्ठांग भी हो सकता है। ओके, दोनों हो सकते हैं। तो अब बात करते हैं अपन फर्स्ट कोष्ठ की। ओके, तो कोष्ठ को केविटी बोलते हैं। जैसे abdomen cavity, thoracic cavity, pelvic cavity, है ना, एलिमेंट्री कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल मतलब माउथ टू एनस। ओके, तो ये हो गया अपना कोष्ठ। ओके, अब आपको बताया कोष्ठ के, कोष्ठ है ना, इसके पर्याय, कोष्ठ के क्या क्या पर्याय होते हैं। तो देखो एक तो होता है महास्रोत, महास्रोत मतलब एलिमेंट्री कैनाल, इसको ही बोलते हैं महास्रोत। ओके, और महानिम्न, पेल्विक कैविटी होती है ना उसको महानिम्न मतलब नीचे का भाग होता है ना, ऊपर होता है थोरेसिक कैविटी, बीच में एब्डोमेन कैविटी और नीचे पेल्विक कैविटी, तो उसको बोलेंगे। ओके, और मध्य भाग मतलब एब्डोमेन कैविटी। ओके, तो यह हो गया इसका पर्याय। ओके, तो ये हो गया अपना कोष्ठ मतलब बॉक्स, है ना, एक बॉक्स है ये, है ना। अब इस बॉक्स के अंदर ऑर्गन होंगे ना, उनको बोलेंगे अपन कोष्ठांग। तो नेक्स्ट बात करते हैं अपन कोष्ठांग, है ना। तो कोष्ठांग क्या होता है, कोष्ठ में स्थित, कोष्ठ में स्थित अवयव, अवयव या ऑर्गन या विसरा, ऑर्गन को कोष्ठांग बोलते हैं। ओके, याद करना है, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, अब कोष्ठांग मतलब कोष्ठांग की संख्या कितनी होती है? कोष्ठांग मतलब, मतलब है ऑर्गन, तो अपनी आयुर्वेद के अनुसार कोष्ठांग की संख्या कितनी होती है कि पेल्विक कैविटी में कितने ऑर्गन होती है, थोरेसिक कैविटी में कितने ऑर्गन होती है, है ना। लेकिन ये अपन आयुर्वेद के अनुसार पढ़ेंगे। ओके, तो देखो अकॉर्डिंग चरक, अकॉर्डिंग चरक के अनुसार पंद्रह, चरक के अनुसार पंद्रह कोष्ठांग होती है। और अकॉर्डिंग सुश्रुत, अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार आठ कोष्ठांग होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आचार्य चरक के अनुसार पंद्रह कोष्ठांग और आचार्य सुश्रुत के अनुसार आठ कोष्ठांग, है ना। कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। सुश्रुत ने आठ बताए है, चरक ने पंद्रह बताए। अब कौन कौन से होते हैं वो देखेंगे अपन, है ना। तो अकॉर्डिंग सुश्रुत, या पहले देख लेते हैं चरक। अकॉर्डिंग चरक के अनुसार देखो पंद्रह कौन कौन से है, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखने है पंद्रह के पंद्रह। क्वेश्चन आता है कि आचार्य चरक के अनुसार कोष्ठांगों की संख्या लिखिए, है ना। तो पंद्रह होती है और उनके नाम देखो अब। फर्स्ट नाभि मतलब अम्बिलिकल, हृदय और क्लोम, लरिंग्स और यकृत, लीवर, प्लीहा, स्प्लीन, है ना। ऐसा का ऐसा नाम याद रखना है अपन को। वृक्क दो होते हैं आपको बताया, किडनी और बस्ती मतलब ब्लेडर और पुरीषाधार जिसमें पुरुष रहता है, मल रहता है, रेक्टम और आमाशय जिसको बोलते हैं स्टोमक, पक्वाशय, पक्वाशय जिसको असेंडिंग कोलोन, डिसेंडिंग कोलोन, है ना, ये बोल सकते हैं अपन। और उत्तर गुदा एनस और अदर गुदा एनस, एनल केनाल, एनल और एनल केनाल। ओके, ये हो गए पंद्रह नाम याद रखने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आचार्य चरक ने पंद्रह कोष्ठांग बताए और उनके नाम, है ना। और भी है, कितने हो गए, one two three four five six seven eight, ये पूरे नहीं हुए ना, कुछ रह गए। क्षुद्रांत्र, स्थूलांत्र, यह स्मॉल इंटेस्टाइन, और ये लार्ज इंटेस्टाइन। अब ये भी है और एक मैंने यहाँ पर भी बताया ना पक्वाशय, ये है ना, ये भी है। ओके, स्थूलांतर और वपावैन, वपावैन ये इंपॉर्टेंट है ना, वपावैन इसको बोलते हैं ओमेंटम, ओमेंटम होता है ना उसको वपावैन बोलते हैं। ओके, तो this is कोष्ठांग पंद्रह। नेक्स्ट बात करते हैं किसके अनुसार, अपन बात करेंगे सुश्रुत के अनुसार। कितने बताए सुश्रुत ने? आठ बताए। ओके, तो देखना कौन कौन से है, आमाशय, ओके, और अग्नाशय, अग्नाशय और पक्वाशय। अग्नाशय मतलब पेनक्रियाज, आमाशय मतलब स्टोमक, पक्वाशय मैंने ऊपर बता ही दिया, और फिर मूत्राशय, मूत्रकाशय, बस्ती ब्लेडर, और रुधिराशय, रुधिरकाशय मतलब ब्लड किसमें रहता है, स्प्लीन और लीवर, ये दो देंगे यहाँ पे रुद्राशय का मतलब है ना। हृदय मतलब हार्ट, उंडुक, उंडुक को सिक्कम बोल सकते हैं शायद मेरे हिसाब से, है ना। और फुफ्फुस, उंडुक का मेरे को पूरा पता नहीं, लेकिन सिक्कम बोल सकते हैं अपन इसको, है ना। और फुफ्फुस लंग्स, ओके, ये है आचार्य सुश्रुत के, सुश्रुत के अनुसार आठ कोष्ठांग। ओके, नाम याद रखनी है दोनों के, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो देखो सुश्रुत ने ये आठ कोष्ठांग बताए है ना, वो ही आठ बताई है कोष्ठ। तो आचार्य सुश्रुत ने कोष्ठ भी आठ, आठ बताई है और कोष्ठांग भी आठ बताई है, सेम है ना, याद रखना है, ये दोनों सेम ही बताई है कि कोष्ठ भी आठ, आठ बताई है, कोष्ठांग भी आठ बताई है आचार्य सुश्रुत के अनुसार, याद रखना है ना, ये इंपॉर्टेंट है। ओके, कि आचार्य सुश्रुत ने कोष्ठ आठ, आठ बताई है, कोष्ठांग भी आठ बताई है, और चरक ने कोष्ठांग पंद्रह बताए है। ओके, ये हो गया अपना कोष्ठ। ओके, कोष्ठ होने के बाद नेक्स्ट बात करते हैं अपन आशय। कोष्ठ हो गया, कोष्ठांग हो गया, और नेक्स्ट बात करते हैं अपन आशय, जिसमें दोष, धातु और मल रहते हैं ना, उसको आशय बोलेंगे। जैसे ये आशय है ना, इसमें अब ये दोष है, कोई वात दोष है ना, तो इसको भी अपन कोष्ठ बोल सकते हैं और इसको कोष्ठांग। तो कोष्ठ और कोष्ठांग इन दोनों के इन दोनों को मिला, मिला के अपन आशय बोल सकते हैं, है ना। कोष्ठ प्लस कोष्ठांग ये दोनों मिलेंगे ना तो आशय, ये अपन बोल सकते हैं ना, ऐसे है नहीं लेकिन बोल, बोल सकते हैं अपन कि ओके। तो कोष्ठ, this is कोष्ठ, और इसके अंदर होता है कोष्ठांग। वैसे ही ये आशय और इसके अंदर होता है जैसे दोष हो गया, धातु हो गया, मल हो गया, तो सेम टू सेम हो गया ना दोनों। तो ये, ये, ये कोष्ठ बताया था मैंने, और इसके अंदर ये कोष्ठांग, तो कोष्ठ और कोष्ठांग इन दोनों को मिला के अपन आशय बोल सकते हैं। ओके, तो ये हो गया। अब देखते हैं आशय में, तो सबसे पहले डेफिनेशन क्या होता है आशय, दोष, धातु और मल आश्रय करके रहते हैं, मतलब घर बोल सकते हैं इसको, है ना। कोष्ठ और आश्रय दोनों सेम ही होती है लगभग। ओके, अब इसके भेद देखना तुम, दो होते हैं इसके भेद, एक तो सगर्भाशय और सेकंड होता है अगर्भाशय। सगर्भाशय मीनिंग होता है इसका मतलब जिसमें रिक्त स्थान हो, मतलब कैविटी उपस्थित हो, रिक्त स्थान उपस्थित हो। ओके, जैसे, जैसे स्टोमक हो गया यानी आमाशय, है ना, आमाशय हो गया। और रिक्त स्थान अब्सेंट हो, जैसे स्प्लीन हो गया, लीवर हो गया, किडनी हो गया, ओके, ऑर्गन। ओके, ये हो गया अपना भेद। आश्रय के दो भेद होती है, जिसमें ज़्यादा रिक्त स्थान हो और जिसमें रिक्त मतलब खाली स्थान नहीं हो। ओके, अब देखेंगे संख्या, जैसे अपन कोष्ठांग की संख्या देखी थी वैसे इसकी संख्या देखेंगे। Okay, this is very very important. ये भी कोष्ठ की संख्या, कोष्ठ, कोष्ठांग की संख्या और आश्रय की संख्या ये पूछती है ना। तो देखो वही है, चरक के अनुसार पंद्रह सेम ही है। चरक ने कोष्ठांग की संख्या पंद्रह बताई है ना, वैसे ही आशय की संख्या पंद्रह बताई है और दोनों सेम है। ओके, लेकिन सुश्रुत के अनुसार सुश्रुत ने आठ बताई है, आठ कोष्ठांग बताए, वैसे ही आठ आशय बताए है ना, आठ आशय बताए, लेकिन है अलग, क्योंकि आशय में रहते हैं दोष धातु मल, है ना, तो इनमें दोष आएगा, धातु आएगा, मल आएगा। तो देखना वो ये तो पंद्रह वही है, तो मैं यहाँ नहीं लिख रहा है ना, पीछे वाला ही है। अब आशय देखना, अकॉर्डिंग सुश्रुत के अनुसार आठ होते हैं ना, कौन कौन से होता है देखना, वाताशय मतलब वात रहेगा इसमें, पित्ताशय है ना, इसीलिए आशय है पित्ताशय, और कपाशय, कपाशय या श्लेष्माशय, और रक्ताशय जिसमें रक्त रहेगा, मैंने बोला दोष धातु मल रहेंगे, है ना, रक्ताशय हो गया, आमाशय हो गया, आमाशय में भी दोष रहते हैं ना, पक्वाशय हो गया, पक्वाशय हो गया, मूत्राशय हो गया, मूत्राशय हो गया और गर्भाशय हो गया। ओके, ये आठ हो गए। जैसे वात, मैंने बोला इसमें वात पीत और दोष धातु मल रहेंगे, है ना, तो देख लो दोष वात पीत कफ, रक्ताशय धातु रहेगी इसमें रक्त धातु, आमाशय इसमें भी दोष रहेगा, पक्वाशय इसमें मल रहेगा, मूत्राशय इसमें भी मल रहेगा, गर्भाशय इसके अंदर गर्भ रहेगा, है ना। तो देख लो गर्भाशय मतलब शुक्र बोल सकती है अपन इसको, है ना, शुक्र रहता है ना, तो देख लो, है ना। तो इसमें दोष धातु मल रहेंगे और उसी के नाम पे है। ओके, तो ये याद करना है अपन को कि कोष्ठांग आठ कौन से है और आशय आठ कौन से है, है ना। आशय में तो दोष धातु मल रहेंगे और उनमें रहेंगे ऑर्गन, कोष्ठांग में रहेंगे कोष्ठ प्लस अंग, मतलब अंग यानी ऑर्गन, विसरा रहेंगे। ओके, यह अंतर है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, तो ये हो गए। अब आचार्य सुश्रुत ने बोला है कि स्त्रियों में तीन आशय अधिक होती है, स्त्री में तीन आशय अधिक होती है, मतलब पुरुषों की तुलना में तीन आशय अधिक होती है। वैसे तो आठ होते हैं लेकिन तीन अधिक होती है। दो स्तनाशय मतलब ब्रेस्ट रीजन दो प्लस एक हो जाएगा गर्भाशय यूट्रस, है ना, ये दो आशय अधिक होते हैं। तो टोटल कितने हो गए, आठ तो ये थे प्लस तीन ग्यारह हो गए, है ना। तो स्त्रियों में ग्यारह हो गए। ओके, याद रखना है, या कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी। तुम तो ये याद रख लेना कि चरक ने पंद्रह, सुश्रुत ने आठ बताए, आठ आशय बताए है। अब स्त्रियों में तीन अधिक होते हैं, कौन से होते हैं, दो स्तनाशय और एक गर्भाशय, मतलब यूट्रस और ब्रेस्ट। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है ना, पूछते हैं क्वेश्चन कि स्त्रियों में तीन आशय कौन कौन से होते हैं, तीन आशय अधिक मतलब तीन एक्स्ट्रा होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, है ना। तो याद रखना है गर्भाशय और दो स्तनाशय। ओके, तो ये हो गया अपना आशय। अब अपन इनके एक एक के बारे में बात पढ़ेंगे कि वाताशय क्या होता है, पित्ताशय क्या होता है, कपाशय क्या होता है ना। तो देखना, फर्स्ट बात करते हैं अपन गर्भाशय, गर्भाशय जिसको बोलते हैं यूट्रस, यूट्रस बोल सकते हैं या कुक्षी भी बोल सकते हैं इसको, है ना, कुक्षी बोल सकते हैं, कुक्षी, है ना। तो देखो अब गर्भाशय, गर्भ प्लस आशय, जहाँ पे गर्भ ठहरता है, गर्भ रहता है, फिटस का डेवलपमेंट कहाँ होता है, यूट्रस में तो होता है ना, तो जहाँ गर्भ रहता है उसको गर्भाशय बोल दिया, नाम से स्पष्ट हो रहा है गर्भ प्लस आशय, है ना। तो इसका यहाँ पे एक छोटा सा कोटेशन है, ये याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है ना। क्वेश्चन पूछते हैं, येन वेस्ट वेष्टितो, येन वेष्टितो गर्भ कुक्सो तिष्ठति स, तिष्ठति, येन वेष्टितो गर्भ कुक्सो तिष्ठति स, मतलब जहाँ पे गर्भ रहता है ना उसको कुक्षी बोलती है, कुक्षी या गर्भाशय। ओके, यह कोटेशन याद कर लेना, क्योंकि क्या है कि यह कोटेशन दे देगा और उसका मीनिंग पूछ लेगा कि इसका मीनिंग क्या होता है। ओके, तो ये याद कर लेना, छोटा सा है। अभी गर्भाशय होता कहाँ है अपने, वैसे तो मॉडर्न के अनुसार तो पेल्विक कैविटी में होता है, आपको पता है, लेकिन आयुर्वेद के अनुसार बात कर रहा हूँ मैं, तो आयुर्वेद में बता रखा है पित्ताशय। अब ये याद ही रखना है, मॉडर्न से यहाँ कोरिलेट कोरिलेट नहीं करना आपको, है ना। पित्ताशय और पक्वाशय के मध्य, पक्वाशय के मध्य। Okay, is very very important कि गर्भाशय कहाँ पे होता है, पित्ताशय और पक्वाशय के मध्य। प प आ रहा है, याद रख लेना तुम। मॉडर्न से कोरिलेट नहीं करना है यहाँ पे, मॉडर्न में तो बता रखा है पेल्विक कैविटी में, लेकिन ये पेल्विक कैविटी में नहीं हो रहा। ओके, तो पित्ताशय और पक्वाशय के मध्य गर्भाशय होता है। ओके, अब देखो गर्भाशय, गर्भाशय की आकृति देखो, गर्भाशय किस शेप में होता है, शेप देखो इसकी, रोहित मछली के मुख के समान, रोहित मछली के मुख के समान, है ना। तो रोहित मछली की मुख के समान है ना गर्भाशय की आकृति होती है। ओके, अकॉर्डिंग आयुर्वेद के अनुसार, वापस बोल रहा हूँ अकॉर्डिंग आयुर्वेद, यहाँ पे मॉडर्न को रिलेट नहीं करना अपन को, मॉडर्न तो मैं आपको जस्ट समझने के लिए बता रहा हूँ। ओके, तो इसकी आकृति कैसी होती है गर्भाशय की, रोहित मछली के मुख के समान। ओके, और ये हो गया। ये होने के बाद में यहाँ पे अब देखो ये तो गर्भाशय हो गया। अब योनि मतलब वेजाइना, यहाँ पे योनि की आकृति भी बता रखी है बुक में, है ना, आचार्य ने। इसकी होती है शंखनाभि, शंखनाभि के आकृति की योनि होती है। ओके, और ये योनि है ना, इसके तीन आवर्त होते हैं, मतलब तीन लेयर होती है इसकी, और तीसरे लेयर में होती है गर-, गर्भशय्या। गर्भशय्या मतलब गर्भाशय। अब ये बता रखा है लेकिन होता नहीं है, आपको पता है। यूट्रस की तीन लेयर होती है, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एंडोमेट्रियम। और एंडोमेट्रियम के अंदर होता है इम्प्लांटेशन, जिसको बोलते हैं अपन डेसिडुआ, है ना। लेकिन यहाँ पे योनि की आकृति शंखनाभि और योनि की तीन आवर्त बता रखे हैं कि योनि के तीन आवर्त होते हैं और तीसरे आवर्त में गर्भशय्या, मतलब योनि की तीन लेयर होती है ना, तो तीसरी लेयर के अंदर होती है ना, तीसरी लेयर के अंदर गर्भाशय होता है, जबकि ऐसा होता नहीं है ना। तो जस्ट एकदम अपोजिट है ये मॉडर्न के, है ना। लेकिन अपन को यही याद करना है कि योनि तीन आवर्त वाली होती है और तीसरी आवर्त में गर्भाशय मतलब गर्भाशय मतलब कुक्षी रहती है। ओके, और योनि की आकृति शंखनाभि आकृति, जबकि गर्भाशय की आक-, आकृति रोहित मछली के मुख के समान। ओके, तो ये हो गया अपना गर्भाशय पहला टॉपिक। ओके, गर्भाशय होने के बाद में नेक्स्ट टॉपिक है अपना मूत्राशय, मूत्र प्लस आशय, जहाँ पे मूत्र का कलेक्शन होता है, कहाँ पे होता है, ब्लेडर में, U R I N A R Y, urinary bladder, urinary bladder बोलो या बस्ती बोल दो, एक ही बात है, है ना। तो इसमें तो कोई ज़्यादा है ही नहीं, मूत्र का संग्रहण होता है ना, तो मूत्र का संग्रहण। और अब ये लोकेशन कहाँ पे होती है, नाभि के नीचे, अम्बिलिकल के नीचे होती है, ध्यान रखना। ओके, और ये एक मरम होता है, आपको पता है, मूत्राशय मतलब बस्ती एक मरम होता है ना, यह भी याद रखना है, मूत्राशय एक मर्म होता है। ओके, बस इतना, इसमें इतना याद रखना है अपन को। ओके, ये हो गया मूत्राशय। मूत्राशय होने के बाद में फिर नेक्स्ट बात करेंगे अपन पक्वाशय, है ना। पक्वाशय, पक्व प्लस आशय, मतलब जहाँ पे पक्व है भोजन, भोजन का डाइजेशन होने के बाद में जो मल रूप में जो रुकता है ना, उसको बोलते हैं पक्वाशय। पक्व प्लस आशय, ओके, नाम से देख लो आप, पक्व प्लस आशय, भोजन पकने के बाद में जहाँ रुकता है उसको बोलते हैं पक्वाशय। ओके, तो इसको अपन ऐसे को रिलेट कर सकते हैं इसको, जैसे ascending, ascending colon, descending colon और सिक्कम, है ना, इसको यह मान सकते हैं। असेंडिंग, ये असेंडिंग और ट्रांसफर कोलोन नहीं माना है ना, बुक में ट्रांसफर कोलोन नहीं दे रखा है, असेंडिंग कोलोन दे रखा है, ट्रांसफर कोलोन नहीं दे रखा, और डिसेंडिंग कोलोन दे रखा है, और एक दे रखा है, एक दे रखा है सिक्कम। ओके, मॉडर्न से को रिलेट करें तो, तो मैंने बता दिया पक्व एन रुकता है यहाँ पे, है ना। और ये कहाँ होता है, ये लोकेशन जो मैं आठ आशय बताई है ना, उनके सारों के लोकेशन याद होनी चाहिए कहाँ कहाँ पे है, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। ये भी नाभि के नीचे है ना। और यह पक्वाशय है ना, पंचमी, पंचमी पुरुष धरा कला है, पंचमी पुरुष धरा कला, पांचवी कला है ये, है ना। जब तुम कला पढ़ोगे ना तो तुम्हारी समझ में आ जाएगा कि पांचवी कला है ये, है ना। कला मतलब अलग करने का काम करती है। ओके, तो कला क्या होती है, देखो जैसे ये हो गया असेंडिंग कोलोन, है ना, असेंडिंग कोलोन, और इसके अंदर ये है पक्व भोजन है, तो इसके और इसके बीच में जो यहाँ पे लेयर होती है ना, ये वाली बीच की लेयर, उसको बोलते हैं अपन कला। ओके, तो ये हो गई पक्वाशय। पक्वाशय होने के बाद में नेक्स्ट है आशय हो गया आमाशय। आमाशय में तो आपको बताइए दोष भी रहते हैं और भोजन भी रहता है, पक्व और अपक्व दोनों भोजन रहता है यहाँ पे, पक्व एंड अपक्व भोजन रहता है, यानी रुकता है ना। और अब आमाशय में पित्त दोष भी होता है और कफ दोष भी होता है ना। तो ऊपर तो होता है पित्त और आमाशय के आधे आधे आमाशय के ऊपर होता है कफ और आधे आमाशय के नीचे होता है पित्त। तो पित्त एंड कफ का स्थान है ना। और कहाँ पे होता है ये इंपॉर्टेंट है, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने बोला ना आठों आश्रय कहाँ पे है, ये इंपॉर्टेंट है। नाभि और स्तन के मध्य, मतलब अम्बिलिकल और ब्रेस्ट रीजन के मध्य, ओके, यहाँ पे है। अब मॉडर्न में बता रखा है नाभि और स्तनों के मध्य, जबकि अपने सॉरी आयुर्वेद में बता रखा है नाभि और स्तनों के मध्य, ओके। जबकि मैं बात करूँ ना मॉडर्न के अनुसार, तो मॉडर्न में देखना कहाँ पे बता रखा है स्टोमक को, जैसे ये नाइन एब्डोमेन रीजन हो गए, ये लेफ्ट और ये राइट, है ना, या ये लेफ्ट और ये राइट, ओके। तो आपको पता है ये हाइपोकॉन्ड्रियम, ये लंबर और ये इलियकस, हाइपोकॉन्ड्रियम लंबर इलियकस, ये अम्बिलिकस, अम्बिलिकस के ऊपर एपिगैस्ट्रिक और ये हाइपोगैस्ट्रिक, और ये राइट तो राइट हाइपोकॉन्ड्रियम लंबर इलियकस, ये लेफ्ट है तो left hypochondrium lumbar, left lumbar और लेफ्ट इलियकस, है ना। तो स्टोमक ऐसे होता है यहाँ पे, ऐसे है ना। तो देखो अब कहाँ कहाँ पे हो गया, लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियम और एपिगैस्ट्रिक और थोड़ा इलियम, अम्बिलिकस, सॉरी इलियम नहीं अम्बिलिकस, है ना। तो इन तीन रीजन में होता है ये स्टोमक, जबकि आयुर्वेद में क्या बता रखा है, नाभि और स्तनों के मध्य में, ओके। तो बस समझना है, मॉडर्न लिखना नहीं है अपन को, है ना, समझना है बस, क्योंकि मॉडर्न से थोड़ा कम कोरिलेट हो रहा है, ओके। आमाशय नाभि और स्तन के मध्य में, और अब देखो आमाशय हो गया, पक्वाशय हो गया, है ना, और ये हो गए। अब नेक्स्ट बात करेंगे अपन रक्ताशय, मतलब ब्लड का आशय, धातु ही है ये भी, तो ये भी एक आशय है। तो रक्त का स्थान है ना, जहाँ पे रक्त रुकता है, कहाँ पे कहाँ पे रुकता है, यकृत मतलब लीवर में, एंड स्प्लीन मतलब पलिया में, याद रखना है यहाँ रक्त के आशय यकृत और पलिया इंपॉर्टेंट है ये, ओके। आपको बताया रस, रक्त बनती कैसी है, रस से रक्त बनता है, और यहाँ पे काम करता है रंजक पित्त, रंजक पित्त रस धातु को रक्त धातु में बदल देता है, ओके। ये हो गया रक्ताशय, रक्त का स्थान याद रखना है अपन को, यकृत और पलिया, ओके। ये होने के बाद में अब नेक्स्ट आ जाता है वाताशय। अब वात का स्थान कहाँ पे है, नाभि और हृदय के नीचे है वात का स्थान, तो वो आपको पता है, है ना, कि वात का स्थान कहाँ पे है, वो कोटेशन है ना एक, पक्वाशय कटी शक्ति सोतो अस्ति स्पर्शेंद्रियम स्थानम वातस्य तत्रापि पक्वादानम विशेषता है, ओके, वो ही है। और पित्ताशय, ये मैं ऐसे नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा है इसलिए, है ना, लॉन्ग वीडियो हो जाएगा फिर। पित्ताशय, पीत का आशय कहाँ पे होता है, नाभि और हृदय के बीच में, तो वो कोटेशन है ना, नाभि अमाशय स्वेदो लसिका रुधिरम रसी द्रक स्पर्शम च पित्तस्य नाभिश्च विशेषत, ओके। और लास्ट है श्लेष्मा से, ओके, श्लेष्मा प्लस आशय, जहाँ पे कफ धातु रहती है तो उर कर्ण शीर क्लोम परवाणे अमाशु रसो मेदोग्रानम च जीवाशय कपाशय सूत्रामूर। ओके, तो ये वात के कोटेशन ही लिखना है कि वात का स्थान कहाँ पे है, पित्ताशय मतलब पित्त का स्थान कहाँ पे है, कपाशय मतलब कफ का स्थान कहाँ है। तो मैं अकॉर्डिंग वाग्भट, वाग्भट के अनुसार बता देता हूँ। अष्टांग हृदय सूत्र स्थान एक है ना, कि हृदय और नाभि, हृदय और नाभि, इसके ऊपर होता है कफ, इसके नीचे होता है वात, और यहाँ पे होता है पित्त। ओके, तो ये हो गया, तो ये हो गए अपने कोष्ठ और आशय, है ना। Is very very important. इनकी संख्या पूछते हैं कि कोष्ठ की संख्या कितनी है, आशय की संख्या कितनी है, कोष्ठांग की संख्या कितनी है, तो कंफ्यूज नहीं होना बिल्कुल, है ना। कोष्ठ, कोष्ठ में तो ऑर्गन आएंगे आठ और पंद्रह, और फिर आशय, आशय के अंदर क्या आएंगे, दोष धातु मल, जैसे वाताशय, पित्ताशय, कपाशय, रक्ताशय, है ना, रुद्राशय, गर्भाशय, है ना, ये याद रखनी है अपन को। और दूसरी बात यह है कि स्त्रियों में तीन आशय अधिक होते हैं, गर्भाशय और दो जो ब्रेस्ट रीजन के होते हैं वो स्तनाशय। ओके, तो ये हो गया अपना कोष्ठ और आशय, is very very important. दस नंबर का क्वेश्चन आता है एक पक्का सौ परसेंट। Okay, thank you.